और निश्ची तोर पर कानपूर के लोगों को एक बड़ी जो सौगात है वो आज मिलने जा रही है कानपूर मेट्रो जिसकी जो लोकारपन है वो आज होगा आपको बता दें कि अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें और प्रदान मंतरी उसका जो लोकारपन है वो वो करेंगे तो निश्ची कोरपर आज का दिन कानपूर वाचियों के लिए बड़ा दिन है और यह मैट्रो कह सकते हैं कि कई माइनों में देश की दूसरी मैट्रो से धिन है क्योंकि अत्याथनिक बनाया गया है तमाम जो तक्नी सिटी रहा है और जाम यहां पर लगता है लेकिन मैट्रो के बाद वो समस्या हमेशा के लिए दूर हो जाएगी और बड़े पैमाने पर जो नौकरी पेशा वाले लोग हैं इसके लाबा इस्टूडेंट हैं क्योंकि आपने देखा होगा आई टी कानपूर से इसकी शुरू जो सुगदा है वो कानपूर वासियों के लिए एक नया कह सकते हैं कि शुरूआत करेंगी अब कानपूर की जीवन में और यही कारण है कि तमाम लोग खुशी ब्यक्त कर रहे हैं कि प्रदान मंतरी आज इसका लोकारपन कर रहे हैं और कानपूर वासियों को बड़ी सौग की बात है यह कि मेट्रो अगर आजाएगी क्योंकि स्मार्ट सिटी में कानपूर का नाम है ही है और इसको स्मार्ट बनाने के लिए उसके डेवलप्मेंट के लिए भी प्रदान मंतरी की पैनी नजर यहां पर है तमाम ऐसी है क्योंकि और दिरिश्टी से देखा जाए तो का अगर देखा जाए तो क्योंकि यहां पर जब मेट्रो की जो सुविधा यहां पर लोगों को मिलनी शुरू होगी तो ऐसे में लोगों के लिए कितनी राहत की बात होगी है लोगों के लिए राहत की बात होगी तमाम जो डेली के जो जाम है उसे लोगों को निजात मिलेगी अगर किसी भी ब्यक्ति को हॉस्पिटल जाना है किसी बीमारी का इलाज करने के लिए वो आसानी से पहुँच पाएगा कमाम जो लोग मार्केटिंग करना चाहते हैं वो कर पाएंगे और उनको किसी तरह की परिशानी है यातायात को लिकर वो नहीं होगी इसके साथ साथी अब ऐसा नहीं है कि जब मैटरों का विकास होता है वो ना हो सके आजबात का जो छेत्र है उसको पूरी तरीके से डवलप किया गया है और उसका जो असर है वो दूसरी चीजों पर भी निरज मैं आपको यहाँ पर रोखना चाहूँगा क्योंकि प्रदानमंतरी नरेंदर मोदी यहाँ पर जो प्रदर्शनी है उसका एक यहाँ पर पहुंचे हुए हैं और उस प्रदर्शनी को देख रहे हैं कि किस तरह से उसका एक तरह से हम कह सकते हैं कि डेमो देख रहे हैं कि आखिर किस तरह से यह पूरा काम किया गया है मैट्रो किस तरह से संचालित होगी जो रूट्स हैं वो तमाम यहां पर देख रहे हैं तो प् किस तरह से प्रधान मंतरी इस टेक्नोलीजी को समझ रहे हैं और जानना चाह रहे हैं कि अखिर किस तरह से यह पूरा जो पूरी प्रदर्शनी लगाई गई है किस तरह से काम हो रहा है कैसे कैसे जो connectivity है वो रखी गई है कितनी दूरी पर रखी गई है इन तमाम महतवपूर्ण बातों को प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी यहाँ पर समझ रहा है नीरज हमारे सयोगी हमारे साथ लगातार जुड़े हुए है नीरज अगर हम बात करें तो अगर क्योंकि हम देखते हैं जैसे दिल्ली की बात करें तो वहाँ पर आठ डिब्बे होते हैं अगर बात की जाए तो तमाम जो विशिष्टाएं उसमें नजर आई हैं क्योंकि हम अगर दिल्ली की बात करते तो मैट्रो में डिबे जादा हैं लेकिन अगर हम कानपूर की बात करें तो तीन डिबो की ही मैट्रो अभी शुरुवात इसकी गई गई है और साथ ही साथ हम ये भी आपसे समझना चाहेंगे कि इसकी विशिष्टाएं क्या हैं क्योंकि ये सबसे जादा हाई-टेक मैट्रो ट्रेन मदाई जा रही है प्रदान मंत्री जी इस समय प्रदरशनी का अवलोगन करने के बाद अब मैट्रो की तरफ जा रहे हैं आपको बता दें कि आधनिक इसलिए भी है कि इसमें सुविधाओं के साथ साथ कई चीजे नहीं है जैसे कि इस मैट्रो में जो ब्रेकिंग सिस्टम है वो इस तरह का है कि जब भी मैट्रो में ब्रेक लगेगी उसे इनर्जी जनरेट होगी और वो इनर्जी एक इनवर्टर में संबट होके उसको इस्टोर किया जा सकता है और मैट्रो के संचालन में ही उस इनर्जी को प्रियोफ किया जा सकता है जिसको साथ रेल बोला गया है उसी के द्वारा यह रेल है जो मैट्रो रेल है वो चलेगी और वाइर है जेratic के तारह आए वो उपर नहीं तर आपने देखा होगा जो तार आपको उपर देखाई दे नहीं है इसके एसले समय देती में झांदारिम देन है उसकोड़ की गई इसले सरेका कुद करिया है कि जब भी लिफ्ट अपरेट होगी। जब लिफ्ट चलेगी तो उसे जो इनर्जी निगलेगी उस इनर्जी का जो प्रियोग नारा से कर सकते हैं, और करीब 8935 के करीब जो बिजली उसको पर आप बचा सकते हैं जाले कि अगर आपने एक है जार यूनिट विजली खर्च की तो आप समझ सकते हैं कि चार सो पचास यूनिट आप विजली सिद्माब कर सकते हैं और इसاسमें अगर आप देखें हैं को दानिमी कानपर मैट्रों के अंदर पहुचे हैं और ये कानपुर बार्चियों के लिए कह सकते हैं कि बला दिन है और प्लडान मंत्री खुद इसमें सफर करेंगे मेट्रो में सफर करेंगे और प्लडान मंत्री का ये जो सफर है वो आईटी कानपुर से स्थरू होगा इसके अलाबा जो अगला जो स्टॉप आएगा वो मंत्री योगी और इसके लाबा मंत्री हर्जी सिंग्पुरी और प्रडान मंत्री खुद कानफोर्ट मेट्रो फ्रेंग के अदर बैशे हैं सीन दिपों की इस्ट्रेंग है और जो 974 लोग इसमें एक बार में सफर कर सकते हैं इसके साथा जो तकनी का इसमें प्रॉप किया जया है जो इसमें लगाए गया है वह तो ऐसी प्रणाली पहें कि आपकी बोडी के टेंपरेचर के हिसाब से यह जो एसी है वो काम करेगा उसके भी काफी बिजली की बचत होगी अगर आप देखें तो यह मेट्रो जाते हुए और अगला जो स्टेशन है वो कल्यारपूर स्टेशन होगा जहां से गुद्रेंगे प्रिदान मंत्री जी और आपको बताते हैं कि काफी इलाका था वो पहले और शॉपिंग के लिए लोग अलग अलग जगहों से वहां पर पहुंचते थे और तमाम परेशानियां उनको होती थी लेकिन अब कल्यारपूर पूरा बदल गया है और आसानी से वहां पर प्रिदान मंत्री देखते हुए उस पूरे इलाके को किस तरीकी से डवलब किया गया है इसके साथ साथी जो और ट्रैक बनाये गया है मैटरो का वहां पर सबसे बड़ी खाशियती है कि पूरी धी है उसका ध्यान दखा गया है और एक तरह से घ्रीन मेटरो अगर हम इसे कह पूरा का पूरा इलाका है उसे उसमें ग्रीन री का प्रयोग किया गया है आप यह देख रहे होंगे बिजुलों को कितना इलाका है जापर पहले ट्रैफिक की तमाम दिक्टेते होती थी लेकिन अब मैटरो की सुगदा पिली है और लोग आसानी से सफर कर सकते हैं और प्र जा रहा है क्योंकि अगर इस मैटरो की बात करें तो दो साल के अल्फ अबदी में यह मैटरो बनी है और यह आप देखें कल्यारपूर मैटरो स्टेजन जिससे गुजरते हुए प्रदान मंत्री और मुक्त मंत्री योगी आदे पिनाद निश्यत और पर निरज क्योंकि हमने देखा कि मैटरो का काम बहुत तेजी से चला है कानपूर में और प्रदान मंत्री नरेंडर मुदीब जब से अगर हम देख रहे हैं कि उनकी जो पहनी नजर है उतर प्रदेश के तमाम ऐसे जिले हैं तमाम ऐसे शहर है जहां पर उनकी की पहनी नजर है और साथी साथ विकास की एक जो बैयार यहां पर देखने को मिल रही है तो इसकी अब एक सौगात कानपूर वासियों को भी आज मिल रही है तिके बल्कुल को कि प्रदान मंतिर जी का मानना है कि तमाम जो मैट्रो शहर हैं इसमार्ट सिची हैं उनमें जो सुगधा हैं वो भी स्मार्ट होनी चाहिए वो सिर्फ नाम वरते ना हो क्योंकि इस तरीके से मैट्रो की शुरुआत हुई है जो बतेज हैं वो लगाए गई रही हैं कानपुर के अंदर जिस तरीके से विगास के तमाम किये जा रहे हैं और जिस तरीके से आपने देखा होगा वीना पनकी जो लाइन है उसको प्रेटॉलियम पदार्थां के लिए कह सकते हैं कि जो याता यात है वो काफी स्टुगम हो पाएगा और पाइपलान के द और यही करण है कि आज जरूर मेट्रों की शुरुआत हुई है लेकिन इसके साथ साथ तमाम जो विदाज के जो कार है वो भी स्कानपुर में लगातार चलना है आपको मैं बतातू कि इस प्रसम चरंग का जो कार शुरू हुआ है वो आईटी कांपुर मेट्रों से लेकर जो जो इस्टेशन है वो मोती जीक सक है लेकिन इसको आने वाले समय में आगे बढ़ाया जाएगा और अभी 9 किलोमेटर का जो ट्रैक है वो तैयार है लेकिन इस ट्रैक को करीब 28 किलोमेटर तक जो पहला कॉरिडोर है उसको नौ बस्ता तक यानि कानपुर से लेकर नौ बस्त जाये जाएगा 28 किलोमेटर से ज्यादा का ड्रेक है और जो दूसरा इसको गोरिडोर बनेगा वो एक्रिकाइज केटर यूनिवस्टि थे सुरू होगा वो बहुत करीब 8,30érence का बढ़स पहला आप क्रेक होगा और क्जोंусनों पहले स्ट जो जूसरा ए वाहनोर और 2024 तो पूरे जात कर लिया जाहेगा यानि कि साले 32 कीलोमीटर का ये पूरा ट्रैक है जिसमेन कानगफ की ट्रैफिक की समस्य आरे की डूर और गांचह जाए कि इसके साथ अब जगह की बाठ गुरों जाके कर CASU के लिए इत्नी बड़ी Q Kannफर में अथ्यात होने कि Η मैइन in यह Mmm ऄनने यह सफिरें कि नहीं प्रहीं प्रदानमंत्रि में तरहन में आपसे ये समझना चाहेंगे कि अगर हम आज कारिक्रम की बात करें तो तमाम ऐसी सोगाते हैं जो आज प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी अभी और कानपूर को देने वाले हैं करके लोगों को आज खनपुर वाक्षियों को सौपेंगी इसके साथी भीना पंकी प्रेटॉलियम गैस पाइपलाइन है उसका भी आज उसकी शुरुवात है क्योंकि 344 किलोमेटर करीप के लंबी लाइन है और इससे प्रेटॉलियम पदार्थ है वो मध्य प्रदेश से उत् से समय के अंदर ही वो प्रेटॉलियम पदार्थ पुर्वांचल सक पहुंच पाएगा तो लोगों के लिए उससे बड़ी सुविदा होगी इसके साथी एक बड़ी अफ्लिक रैजी है प्रदान मंत्री उसको संबोदिक करेंगे और जहां से मैट्रो का सफर से करके प्रदा आज का दिन फानपूर बाजियों के लिए बड़ा दिन है और ना कि बल इसके खानपूर में बदलाब आएगा बल्पी खानपूर के आजवाद की जो शेत्रे उसमें भी बड़ा बदलाब एक ने को मैं बता दूं कि जो मैट्रो के अंदर किस तरह की जो पूबिया है वो इसके लाब है कारवन ऑक्सिडाइज चैंसर पेस्ट इयर कंडिशन इसमें लगाया गया है जो आपकी बॉड़ी के टेंटेशर के साफे ही चलेगा तो उसमें भी कापी इनर्जी है वो सेवोगी ऑटोमेटिक एन ऑपरेशन सिस्टम इसमें यूज किया गया है कंट्रॉल इसके लाब है कि अगर इसके अगर बात करें तो मैक्सिमम नभे किलोमेटर परावर इसकी स्पीड है और जो ऑपरेशनल स्पीड रही है वो और सी किलोमेटर के आसपात रही है एक साथ में 974 प्रेसिंजर इन पीन डिपे वाली स्ट्रेंड में सफर कर सकते हैं और बड़ी तो मोबाइल चारजर हर्तावी के करीब मोबाइल चारजर के जो पॉइंट है वो इसमें ठीय गये है और इस केमरों की खासियत यह है कि जब मैट्रो इस्टेशन तर पहुचेजी तो वो इस्टेशन भी पूरा इसी कैमरे से जो मैट्रो टेंड आपरेटर ऑफ देख पाए जी नीरज, चनेक्तिविटी के लिहास से अगर हम बात करें तो जैसा की है कि गंगतववेस्थान तक पहुचने में इसको 32 किरो मीट्र का सफर Shirya करना पड़ेगा ऐसे में कौन-कौन सा रूट जो है उसमें कौन-कौन से यस स्टेशन पढ़ेंगे जहां के लोगों को सब sich ज़्यादा सहूलियत मिलेगी। जहां प्रडान मंत्री ची उत्रेंगे। और इससे जो अगला इस्टेशन है इसी ट्रेक को अगर हम आज लेके जाएंगे। तो लाला लाजपत राय हॉस्टीटल है। वहां तक यह ट्रेक पहुचा है और उसके बाद मोती चील है। इसके साथ ही कानपूर का जो बस स्टेंड है उसको कनेक्ट करेगा। ट्रांस्पोर्ट नगर है उसको कनेक्ट करेगा। किर्भई नगर वहां से होते हुए वसंत बिहार, बुत नगर और नौबस्ता। यह पहला जो ट्राइक है जो 28 किलोमेटर से ज्यादा का ट्रैक है यह कानपूर, आएटी कानपूर से शुरू होकर नौबस्ता बन जाएगा। अगर हम दूसरे ट्रैक ही अगर बात कर रहे हैं, और अब तो अग्री कल्चर उनिवस्ट्री से शुरू होगा, और इस समय प्रिदान मंत्री जी अगर आप देखें, तो किता नगर सा जो मेट्रो स्टेशन है, उस पर प्रिदान मंत्री का साकला पहुचा है, और यहां प् अगराई प्रिदान मंत्री से शुरू होगा और इसके लावा डबल कुदिया से होते हुए विजय नगर चुराया पहुचेगा, और नगर पहुचेगा, सास्तिर चौक पहुचेगा, फिर वाराएट रहाज वाहां पहुचेगा, और यही पूरा का पूरा जो ट्रैक है, जो 35 किलोमेटर से ज़्यादा का ट्रेक है और इस पूरे ट्रेक को 2024 तक बना लिये जाएगा और यही कारण है कि एक बड़ी सोगात है और इस समय प्रधान मंत्री जी घीता नगर जो मैटो है उसे निकल के रुए बाद जी पहले फेस की बाद तो सामने साफ तस्वीरों में नजर आ रही है लेकिन अगर हम दूसरे या तीसरे फेस की बात करें कि कानपुर में क्योंकि जगा जगा तक ये connectivity और आगे तक पहुंचे क्योंकि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने पिछले दो साल में वो करके दिख करें के दो प्रधान मंत्री ये जो रहता है कि जो भी प्रधान लोगों के लिए सुरू की